नमस्कार दोस्तो मैं हूँ डॉक्टर सम्राट जानकर एडवान्स लाप्रोस्कोपिक जीया एंड कोलोरेक्टल सर्जन बेस्डेट पुने दोस्तो आज हम एक बहुत कॉमन प्रस्ण का जवाब देखेंगे इस वीडियो दारा गॉल ब्लाडर सर्जिरी के बाद में क्या डायेट होना चाहिए गॉल ब्लाडर सर्जिरी दुनिया में होने वाली एक सबसे कॉमन सर्जिरी है और एक सेफ सर्जिरी है लगबग 99% लाप्रोस्कोपि से होती है गॉल ब्लाडर निकालने के बाद या सर्जिरी के बाद क्या खाना चाहिए वो समझने के लिए पहले गॉल ब्लाडर का फॉंक्षिन देखना ज़रूरी है गॉल ब्लाडर एक छोटी सी थैली होती है जो कि आपके राइट साइड में लिवर के नीचे होती है जब भी आपके गॉल ब्लाडर में स्टोन हो जाए, पॉलिप हो जाए, कैंसर हो जाए या liver का कोई major surgery है या दूसरा कोई cancer का major surgery है उसमें gallbladder निकाला जाता है gallbladder commonly gallbladder stone के लिए निकाला जाता है जिसमें gallbladder stone यानि पित्त की थैली पित्त की थैली में के कंकर के साथ complete निकाला जाता है वो एक standard procedure है या standard treatment है surgery के बाद में क्या खाना चाहिए ये बहुत बड़ा question रहता है gallbladder जो है excess bile जो भी excess पित्त निर्मान होता है liver से वो store करके रखता है जब भी आप खाना खाते हो gallbladder pump करता है लगबग 2 घंटे के बाद में जो आपका खाना है mainly fat cholesterol digest करने के लिए पित्त help करता है अगर आप surgery करवा लेते हो तो वहाँ पर gallbladder नहीं है यानि storage organ नहीं है storage organ नहीं है इसका मतलब यह नहीं बाइल नहीं है बाइल तो liver से produce होता ही है और जब आप खाना खाओगे बाइल आएगा और fat digestion के लिए help करेगा लेकिन आप अगर heavy junk food खाओगे बहुत fatty food खाओगे बहुत सारा non-wage at a time खाओगे इस वक्त में excess bile की जुरुरत होती है जो gallbladder ना होने के वज़े से आपको indigestion की सिकायत हो सकती है पेट फुला हुआ ब्लोटिंग का सिकायत हो सकता है कहीं का बार मरीश को bowel rush हो सकता है यह avoid करने के लिए आप excess fat excess fat meal जैसे पनीर है, cheese है या कोई भी excess fat वाली meals है excess non-wage है, junk food है, heavy food है, late night food है यह चीज avoid करना चाहिए और आपके जो भी खाना है, एकी बार या दो बार दिन में खाने के बगएर आप दिन में कम से कम पास से 6 meals में, छोटे-छोटे meals, frequent meals अगर आप खाते हो तो जो भी liver से bile secret हो रहा है, वो enough हो जाता है digestion के लिए और वो digest कर लेता है कही कहार मैंने देखा है, गॉल बलडर सरजीर के बाद में fat free खाना चाहिए, दिक्कत नहीं होगा यह गलत फेमी है, दोस्तो fat आपके digestion के लिए, आपके health के लिए बहुत जरूरी है fat के उज़े से skin glow रहता है, fat के उज़े से आपकी health अच्छे रहते है fat के उज़े से बहुत सारे vitamin ADE के absorption के लिए जरूरत होती है अगर आप fat free diet जो पे जाओगे तो उसके side effect long term में बहुत आएंगे gallbladder surgery के बाद में fat खा सकते हो moderate amount में excess fat, excess cheese या बहार का junk food या excess non-wage जो excess है वो नहीं करना है, जिससे excess bile जो आने वाला था gallbladder नहीं है तो excess चीज़े आपको नहीं करना है, उतना ही आपको सावदानी बरतनी है चलो ये मान लेते हैं कि gallbladder surgery के बाद में ये करना है no common में ये नहीं, normal में भी आपका अगर diet excess fat नहीं है या excess junk food नहीं है, तो सेहत के लिए बहुत अच्छा है और आपका अगर gallbladder में stone है, उस वक्त में भी आप excess fat खाते हो तो possibility रहता है, excess bile आपको push करने के चक्कर में gallbladder का जो भी कंकर है, जाके आटत जाएगा और infection लेके आएगा symptom, most common जो symptom gallbladder stone के रहते है, pain रहता है वो maximum time जो मरीज आते है, वो यही बोलते है कि हमने बहुत heavy milk खाया, उसके 2 घंटे के बाद चालूआ, तो इसका मतलब है आपका अगर gallbladder stone है, stone के साथ या stone के बाद या आप absolutely normal हो, उस वक्त में भी यह diet लगबग सब के लिए applicable है तो दोस्तो, gallbladder stone होने के बाद या surgery के बाद आप excess fat, excess junk food, heavy non-wage, late night food, avoid किजिए small frequent meal, दिन में 6-7 बार divided meal खाये तो आपकी सिहत अच्छा होगी, आपका health अच्छा होगा, आपका nutrition अच्छा होगा और moderate amount में fat खाना बहुत जरूरी है, complete fat free diet पे मज जाई, धन्यवाद दोस्तो